आज सुनिए हिंदी की वरिष्ठ और शीर्षस्थ लेखिकाओं में अपना विशेष स्थान रखने वाली जया जादवानी जी की लिखी हुई कहानी हमसफ़र। उनकी कहानियाँ स्त्री विमर्श पर आधारित होती हैं। प्रस्तुत है उनकी लिखी हुई कहानी हमसफ़र।
So let's begin. Yeah sure. हम एक दूसरे से कितने भी सवाल कर सकते हैं। Well, we will have to define a limit. Don't tell me आप हर काम में लिमिट करती हैं। ऑनेस्टली स्पीकिंग, करना तो अनलिमिटेड चाहती हूँ, पर कभी फैमिली परमिशन नहीं देती, कभी सोसाइटी। I know, आज के लिए भी बहुत इंस्ट्रक्शन दे के भेजा होगा। सो मैनी। बताऊँ क्या? If you want please. I don't have any problem, mom said. लड़के को अच्छी तरह समझ लेना, फॉरेन में रहता है, दिखने में तो हैंडसम है, सैलरी भी हैंडसम है, और कितने लड़के रिजेक्ट करोगी बेबी, कहीं तो जाकर रुकना पड़ेगा, ऐसा ही और भी बहुत कुछ। हाँ हाँ हाँ, ऑल राइट, तो शुरू करते हैं। जब तक आगे जाने में दिक्कत ना हो तब तक, या अगर दूसरा जवाब ना देना चाहे। But no private questions. पर ऐसा कैसे हो सकता है अगर हम साथ रहने की सोच रहे हैं तो? I want to maintain a personal space in my life. Space for what? For thinking, for living, making decisions for myself. Agree? Okay, agree. Well, let me start by asking you few simple questions. Are you vegetarian? No, I eat everything such as pork, beef, seafood. What about you? I am vegetarian actually. But you don't mind if? Not at all. आप यूएस में कब से हैं और इंडिया कब कब आते हैं? I am in USA since six years and visit India once in a year. इधर मामा मुझे लगातार लड़कियों से मिलवा रही हैं। Do you believe in arrange marriage? I mean, yeah, I believe in arrange marriage. मैं भी इंडियन हूँ इसलिए। Well, what do you think? पहले मैरिज फिर प्रेम? Is it possible? You see, there is nothing certain in life. जैसा हम सोचते हैं, हर रिश्ता उम्मीद की नन्ही कोपल से शुरू होता है। जब तक बड़ा ना हो जाए उसे बहुत संभालना पड़ता है। तो ये बिफोर मैरिज हो या after marriage, it hardly makes any difference. Oh, I appreciate you are so mature. Life is a great teacher, you know. By the way, you take wine? Yeah, occasionally. Do you? Well, I like wine, but घर वालों को मालूम नहीं है। छिप छिप कर घर से बाहर दोस्तों के साथ। Do you like music? Yeah, very much. Mostly ghazals, Jagjit Singh, Hariharan and Ghulam Ali. And you? Nice, I like music without words. Music without words such as Mozart symphony of Beethoven and Vivaldi.
Don't tell me, मैंने तो कभी नहीं सुना। ये शौक़ कैसे चढ़ा? मेरी मॉम से। मैं ट्वेल्थ तक पेरेंट्स के साथ था। मेरी मॉम हमेशा यही चलाए रखती थी घर में, इंस्ट्रूमेंटल। You know, पुरानी चीज़ें नहीं छूटती। आफ्टर मैरिज आप अपने पेरेंट्स को बुलाना चाहेंगे वहाँ यूएस में? या अगर वे आना चाहें, I am the only child, क्या आप उनके साथ रहना चाहेंगी अगर ये रिश्ता? इट डिपेंड्स कि वे मुझसे कैसा सलूक करते हैं। My mom is very pretty woman, वे किसी भी लड़की को उसका स्पेस ज़रूर देंगी। वैसे भी ये टू वे प्रोसेस है। Without giving you can not receive anything. What about your parents, because you are the only child too? I don't know actually, I love them, but leave it now. आप कितनी लड़कियों से मिल चुके हैं? आप चौथी हैं और शायद आखिरी भी। एक जैसी सीरीज़ देख चुका हूँ, एक जैसे कपड़े, एक जैसे शौक़, एक जैसी thinking. I am bored actually. आपके बाद मैं किसी से नहीं मिलूँगा। मुझे यहाँ की लड़कियों में अमेरिकन लड़कियाँ दिखती हैं। वे उन जैसा न सिर्फ दिखना बल्कि हो जाना चाहती हैं, मानो संस्कृति कोई वस्त्र हो जिसे बदल देने से वो बदल जाएंगी। बट हमारे यहाँ के लड़के नहीं बदले हैं। What makes you say this? I know this. उन्हें अभी भी इंडियन टाइप लड़की चाहिए जो सबसे पहले उनके घर वालों की सुने या उनसे एडजस्ट करने की कोशिश करे। कई बार वे मैरिज अपने लिए नहीं, अपने घर वालों के लिए करते हैं। बहुत तो मेल शॉविनिस्ट भी होते हैं। लड़की एडवांस हो, इंग्लिश स्पीकिंग हो, पर चले घर वालों के कहने पर। घर की इज्जत बचाने की जिम्मेवारी सिर्फ उसी की। How is this possible? I can't understand. उन मूल्यों को बचाना क्यों ज़रूरी है जो अब किसी काम के नहीं रहे? I agree, even I believe the same. You have to work at creating your own culture. पर इसके लिए आप घर वालों को दोष मत दीजिए। क्या हम उन्हें समझ पाते हैं? हम क्यों अपने भीतर उन्हें जगह नहीं देते? क्यों हमारे भीतर की जगहें इतनी छोटी हो गई हैं कि क्योंकि उन्होंने मैरिज को एक बिजनेस में तब्दील कर दिया है। सबसे पहले वे घर वालों के बिजनेस की छानबीन करते हैं। पार्टी कितने करोड़ में उतरेगी, ये उनका पहला सवाल होता है। इसके बाद वे बच्चों की छानबीन करते हैं। ये मुसीबत तो हम लड़के वालों की है। लड़की वाले पक्का कर लेना चाहते हैं कि हम उनकी लड़की को क्या-क्या दे सकते हैं। आप इसका उल्टा भी सोच कर देखिए, लड़के वाले भी पक्का कर लेना चाहते हैं कि हमसे उन्हें मिलेगा कितना। Maybe you are right, but what is the solution for this? I am not sure actually. जिसे एक वक्त तक मैं सॉल्यूशन समझती थी, बाद में पता चला वो मेरी मूर्खता थी। घर वाले रो धोकर आपसे अपने मन का काम करवा ही लेते हैं, पर इस बार मैं उनकी नहीं मानने वाली। मैरिज होगी तो मेरे मुताबिक, मेरी शर्तों पर, ओके?
It sounds great, I admire your courage. मेरे पेरेंट्स तो एनआरआई के लिए पागल हैं और सिर्फ मेरे लिए ही नहीं, मैंने अपने सर्कल में बहुतों को देखा है। वे किसी भी तरह अपनी लड़कियों को विदेश भेज देना चाहते हैं, ख़ास तौर पर यूएस। आप जानते हैं क्यों? या थोड़ा बहुत मे बी विदेशों में आज़ादी अधिक है, मनी है, जीवन स्तर अच्छा है, प्राइवेसी है, मनुष्य की जान की कीमत है, बहुत ज़्यादा ऑर्गेनाइज्ड है, वहाँ रोज़मर्रा का स्ट्रगल नहीं करना पड़ता, सोशल फियर जैसी कोई चीज़ नहीं, करप्शन भी इस तरह नहीं है जैसा यहाँ हर कदम पर है। हमारे यहाँ दोहरी मानसिकता है, हम यूएस को गालियाँ भी देते हैं पर हर पेरेंट अपने बच्चे को वहीं भेजना चाहता है। बट I am sorry, एक बात और जो मुझे कई लड़कियों से बात करके महसूस हुई, वहाँ बच्चों के साथ उनके पेरेंट्स नहीं रहते। बट एक बात और है जो आपको महसूस नहीं हुई। क्या? वे मैरिज नाम की एक ऑर्गेनाइजेशन के दुष्परिणामों से उन्हें बचाना चाहते हैं। कैसे? मैरिज तो वे कर रहे हैं। हाँ, वो तो करना है ही, पर वहाँ इससे छूटना आसान है। इंडिया में नहीं। इंडिया में तो निभती ही इस कारण है कि लोग क्या कहेंगे। तो आपको क्या लगता है ये ऑर्गेनाइजेशन ख़त्म हो जानी चाहिए? I really don't know. फिर बच्चों का क्या होगा? बच्चों से पहले हमारा क्या होगा? क्या हमें फैमिली की ज़रूरत नहीं है? क्या हम लगातार सेल्फ सेंटर्ड और अकेले होते नहीं जा रहे? पहले हम कुनबे में रहते थे, फिर संयुक्त परिवारों में, फिर न्यूक्लियर। अब तो हम दो लोग भी साथ नहीं रह पा रहे, कम अज़ कम यूएस में तो नहीं। और हम भारतीय भी उसी दिशा में जा रहे हैं। हमारे देश में ही देखिए, कोई किसी के साथ रहने को तैयार नहीं। पहले पहल जब मैं यूएस गया था, देखकर हैरान होता था कि वहाँ पड़ोस का कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं है। वहाँ अकेलेपन की ठंड में कांपते हुए मुझे इन रिश्तों की गर्मी का एहसास होता था। मुझे अपना पड़ोस भी बहुत शिद्दत से याद आता था। अब लौट कर देखता हूँ कि यहाँ से भी वो गर्माहट गायब होती जा रही है। ले दे के खून के ही रिश्ते बचे हैं, वे भी अब खून कर रहे हैं एक दूसरे के अरमानों का। पर अमेरिका तो कॉस्मोपॉलिटन कंट्री है, वहाँ तो हर देश के लोग साथ रहते हैं। रहते हैं अपने अपने खूबसूरत दर्बों में, अमेरिका की शर्तों पर, अपनी नहीं, और वो ठीक भी है। पर एक बारीक रेखा उनके बीच भी है। अधिकतर या तो पैसे कमाने जाते हैं या अपने देश या घर के हालातों से घबराकर। वे बहुत जल्दी किसी के साथ खुलते नहीं और इतनी ज़्यादा प्राइवेसी मेंटेन करते हैं कि लगभग अकेले हो जाते हैं। मैं उन बुज़ुर्गों को देखता हूँ जो पार्क में घंटों अकेले बैठे रहते हैं या अपने घर की बालकनियों में, क्योंकि कोई उनसे बात करने वाला नहीं है। मैं डरता हूँ, क्या हम उसी तरफ जा रहे हैं?
चलिए आगे बढ़ें। मैंने भी आपको कहाँ उलझा दिया। हमें अपने रूटीन सवालों की ओर लौटना चाहिए। हम बार बार वहाँ चले जाते हैं जहाँ सवालों का कोई डेफिनेट आंसर नहीं है। हम इसीलिए तो यहाँ बैठे हैं, डेफिनेट आंसर तो हर जगह मिल जाते हैं। Thanks, it means you like it. It means हम एक कदम और आगे जा सकते हैं। वहाँ लड़की के जॉब करने के क्या चांसेस हैं? डिपेंड्स कि वो किस वीज़ा पर जाती है, बट आप चाहती हैं जॉब करना? यस ऑफ कोर्स। मुझे ये पसंद नहीं कि कोई मेरा खर्चा उठाए या मुझसे मेरे पैसों का हिसाब मांगे। Okay, let's think about it later. One more quick question, do you like movies? Of course yes, but not Indian movies. इसमें कुछ नया नहीं होता, एक ही कहानी हर फिल्म में। I like foreign films, but I like Indian movies. I like Aamir Khan, Deepika Padukone and Ranveer Singh, but मुझे बेला तार और किज़लोवस्की भी अच्छे लगते हैं। मैंने उन्हें पूरा देखा है। बर्गमैन का तो मैं दीवाना हूँ। ये किसी एक्टर्स के नाम है? No, directors. Oh, do you know how to cook? Yeah very much. मैं हैदराबादी चिकन बिरयानी और मटन करी इतनी अच्छी बनाता हूँ कि मेरे फ्रेंड्स जब भी आते हैं इसी की डिमांड करते हैं। And you? I don't like. My mom does most of the cooking. मैं बस चाय या कॉफ़ी बना सकती हूँ। Do you have any problem? Not actually. अगर मेरी वाइफ नहीं बनाना चाहेगी तो मैं बना लूँगा या हम बाहर चले जाएंगे। Which cuisine do you like the most? I like Chinese, Thai and Italian. What about you? I like Indian, such as chicken butter masala and dal and home made roti, ginger naan. मुझे अभी तक ब्रेड खाने की आदत नहीं पड़ी। And books? I love reading. Do you like it? No, I don't like books. देख कर ही मुझे नींद आने लगती है। मुझे जो देखना होता है ऑनलाइन देख लेती हूँ। बुक्स देखने के लिए नहीं होती, ये हमको अपने साथ एक बिल्कुल नए सफ़र पर ले जाती हैं। विच सफ़र? Let me speak in pure Hindi. किसी को पढ़ना उसके भीतर के संसार में प्रवेश करने जैसा है। आप उन उन कोनों में चले जाते हैं जहां आप वैसे कभी नहीं जा पाते। वो आपको अपने शहर की बंद गलियों में ले जाता है, अपने बंद घर में, वो जो गिर चुका है अब, उसका सीलन भरा फर्श और अंधेरे कोने जहां अब भी ना जाने कितने ख्वाबों के कंकाल लटके हैं। हम उन्हें छूते हैं तो हमारे भीतर सूखे आंसू बहने लगते हैं। हम चाहते हैं वहाँ से भाग जाएं, पर कोई चीज़ हमारे पैरों और रूह को जकड़ लेती है। I didn't understand. फिर जाते ही क्यों हैं? उसके भीतर की गलियों में भटकते हुए हम पाते हैं यहीं कहीं हमारे भीतर से भी कुछ गिरकर खो गया था। उसके बचपन के पुराने टूटे जर्जर खिलौनों और कचरे के ढेर में कुछ हमारे लिए भी होता है, जिसे हम सबकी आंख बचाकर चुपके से उठा लेते हैं। एक अच्छी किताब में एक अनोखा जानलेवा संगीत होता है जो उसके शब्दों में से फूटता है और हम पर एक नशे की तरह चढ़ता है।
What are you saying man? और ये हैबिट भी आपको आपकी मम्मा से आई है? यस ऑफ कोर्स। आपको अपनी मम्मा या डैड से कुछ नहीं मिला? I don't like mama's life, typical Indian woman, husband के बिना जिसकी कोई आइडेंटिटी नहीं। आइडेंटिटी से आपका क्या मतलब है? अपना काम, अपना नाम, अपनी ज़मीन और ऑफ कोर्स अपनी मनी। बट उस लाइफ में कुछ अच्छी बातें भी हैं, सच एज त्याग, समर्पण, लव। और ये शब्द सिर्फ औरतों के लिए ही हैं, वे ही खोती हैं खुद को इनके पीछे। नहीं, ये दोनों के लिए हैं और अनफॉर्चुनेटली दोनों खो रहे हैं। इस पर हम बात करेंगे तो बहुत लंबी हो जाएगी। May I ask next question? Yeah sure. Are you religious? Not that type. I believe in God but not believe in religion. And you? I am semi religious. I don't go to temple but prayer daily. आपकी दूसरी हॉबीज़ क्या हैं? वेल, मुझे जंगलों में घूमना अच्छा लगता है। कभी कभी वीकेंड्स में मैं फ़िशिंग के लिए जाता हूँ अकेला और बैठा रहता हूँ घंटों अपनी छोटी सी बोट में। बारबेक्यू में अपना फूड पकाता हूँ, पीता हूँ और सैड सॉन्ग्स सुनता हूँ। एंड यू? मुझे क्लब जाना अच्छा लगता है और डांस करना, लेट नाइट पार्टी करना, तैयार होना, शॉपिंग करना। I can't live alone even for couple of hours. But आपको सैड सॉन्ग्स सुनना क्यों अच्छा लगता है? I don't know. शायद प्रेम और दुख में एक मैग्नेटिक पावर होता है जो हमें अपनी तरफ खींचता है। Well, I never felt this way. Have you ever seen the ocean? Yes of course. उसे देखकर लगता नहीं वो आपको बुला रहा है, अपने भीतर की ओर उतरो और उस पार चले जाओ। उस पार? बट उस पार तो मृत्यु है। यस, प्रेम और दुख मृत्यु ही तो हैं, घटते अलग अलग तरीके से हैं। इससे गुजरने के बाद तुम वही नहीं रह जाते जो तुम थे। हा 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 हा, you are very interesting. Sound like you have been through all this, but we can talk about that later. First you answer my question, what is the goal of your life? It's very difficult to answer this question. Well, बाहर से देखने पर एक मिडिल क्लास मैन की तरह अच्छी ज़िंदगी की ख्वाहिश, एक या दो बच्चे एंड अपनी कंपनी का सीईओ बनने का dream. But honestly I want to do something different. I don't want to be like the rest, but life is very demanding and cruel thing. It don't leave you alone. How do you feel about your life? Oh well, मुझे आसमानों में उड़ना अच्छा लगता है। वह वाइन भी इसीलिए पीती हूँ कि अपने भीतर उड़ती रह सकूँ।
मैं दो साल से एयर होस्टेस हूँ, बट जब मैं ज़मीन पर होती हूँ तो लगता है आसमान चाहिए, आसमान में रहती हूँ तो लगता है ज़मीन चाहिए। One side of me always wants to have fun and enjoy life, but the other side of me sees the danger of all that, the difficulties, temptations. So I really don't know where I will end up. जिसे हम जानना कहते हैं बहुत तकलीफ़ें सहने के बाद आता है, नहीं? आपको सुनकर भी लगता है आपने बहुत संघर्ष किया है, इजंट इट? या वे बड़े खूबसूरत दिन थे। मेरी इंजीनियरिंग की पढ़ाई के लिए जब मैं यूएस गया तो सबसे पहले अपने लिए काम ढूंढा। मेरे पास जितने पैसे थे उससे मैं सिर्फ दो महीने रह सकता था और मुझे तो पढ़ना था, फ़ीस देनी थी। जॉब ढूंढते समय मुझे शर्म आ रही थी कि कैसे रेस्टोरेंट या स्टोर में काम करूँगा। और मैंने देखा कि वहाँ लगभग सारे बच्चे नाइन्थ तक आते आते पार्ट टाइम काम कर अपने पैरों पर खड़े होने की कोशिश करते हैं और इस बात पर फ़ख्र महसूस करते हैं। हर तरह का काम करने की आदत उन्हें बचपन से ही पड़ जाती है। वहीं मैंने सीखा कि ये हम पर कि हम परिस्थितियों को कैसे देखते हैं। Life is not a struggle, it's lesson actually. आपको इस तरह का संघर्ष नहीं करना पड़ा होगा ना? नो, पर काश करना पड़ा होता तो दूसरों के बताए रास्ते पर चलने की व्यवस्था ना होती। स्ट्रगल आपको पंख भी तो देता है। I can understand, life is not very simple. One can live simply, but life itself is complex. By the way, is there anyone in your life? I had once, honestly I want to share with you. एक थी, हम दो साल साथ रहे, फिर वो चली गई। एंड यू? मेरा एक्स बॉयफ्रेंड फिर लौटना चाहता है और आप उसे एक मौका और देना चाहती हैं? I can't say anything. Okay, so this meeting is finish. जिसे हम ख़त्म होना कहते हैं, दरअसल वहीं से कुछ शुरू होता है। Oh my God, you are talking like my mom. I want second session if you. Oh come on, with great pleasure. Do you believe in live in relationship? Not like that. वो मुझे अच्छी लगती थी, हालांकि वे एक अमेरिकन लड़की थी। उनकी ज़िंदगी का पैटर्न और सोच हम इंडियन से काफ़ी अलग है। एक मैक्सिकन रेस्टोरेंट की टेबल पर उससे मुलाकात हुई थी। वो इतनी उन्मुक्त, इतनी पारदर्शी, इतनी जीवन से भरपूर लग रही थी कि उसका चेहरा उसके भावों को संभाल नहीं पा रहा था। वो समुद्र की विशाल लहर थी जो किसी को भी अपनी चपेट में ले सकती थी। उसने बहुत पी रखी थी। बाहर आने के बाद हम सड़कों पर डांस करते रहे। सब हमें छोड़कर चले गए थे। उस क्षण प्यार का ऐसा आवेग उठा मेरे भीतर, मैं उसे घर ले आया। हमने एक दूसरे को बहुत प्यार किया। सुबह वो चली गई। बस हम मिलते रहे। उसके और भी दोस्त थे जिनसे वो मिलती थी, जो कभी-कभी बेहोशी की हालत में उसे घर भी छोड़ आते थे। मैंने कभी ऐतराज़ नहीं किया। फिर एक दिन वो मेरे साथ रहने आ गई।
उसके पेरेंट्स? वहाँ इंडिया की तरह नहीं है कि हमारे फैसले हमारे पेरेंट्स करें। इस तरह के संबंधों को लेकर भी वे काफ़ी सहज रहते हैं। बट फिर आपके बीच क्या हुआ? मुझे उसमें यह बात अच्छी लगती थी कि वो अपनी भूख और प्यास छिपा नहीं रही या कुछ और होने का अभिनय नहीं कर रही, पर फिर उसने मुझको जकड़ लेना चाहा। मेरे शौक़ उसे अच्छे नहीं लगते थे। उसे मेरा अकेले रहना और घूमना समझ में नहीं आता था, जैसे ये करके मैं उससे कुछ छीन रहा हूँ। मुझे बाद में पता चला उसके पास देने को सिर्फ उसके जिस्म का बियाबान है। मैं उसमें कुछ और ढूंढने की दो साल कोशिश करता रहा, पर वो मुझसे कभी कुछ नहीं ढूंढ सकी। मैं उसके लिए टिपिकल इंडियन था। फिर हमने अपना रास्ता बदल दिया। वहाँ के लिए ये भी कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। वो अब किसी दूसरे के साथ रह रही है और खुश है। बट इस सब के लिए मैं उसे बिल्कुल दोष नहीं देता। हम एक दूसरे के बहुत दूर खड़े हैं बस, और ये दूरी मैं पहले नहीं देख पाया। I like this thing. हमारे यहाँ तो ये आजीवन कैद से कम नहीं, आप छूट ही नहीं सकते। मैंने अपनी मम्मा को देखा है, she hates पापा। दोनों में ज़मीन आसमान का अंतर है, फिर भी वे साथ रहने को मजबूर हैं। मैं मम्मा से कहती हूँ, मेरी शादी के बाद तुम तलाक ले लेना, बट एटलीस्ट मरने से पहले एक बार ज़िंदगी चुन लो। इस पर भी वे बहुत नाराज़ होती हैं। हम मनचाही चीज़ों को चुनने के लिए स्वतंत्र हैं तो रिश्तों को क्यों नहीं? ये चुनाव कोई दूसरा कैसे कर सकता है? हम यहाँ इतने जड़ क्यों हो जाते हैं? Correct. I think you hate arrange marriage. Yes I do, but I don't know what is wrong, what is right. हमारे यहाँ क्लास कोई भी हो, अधिकतर औरतों के काम निर्धारित होते हैं। सातों दिन खाना बनाना, घर की देखभाल करना, अच्छी बीवी अच्छी माँ बनने की कोशिश करना। उसके पास उसकी अपनी कोई सोच की जगह ही नहीं बचती। कोई उससे क्यों नहीं पूछता कि जो तुम्हें दिया जा रहा है वो तुम्हें चाहिए या नहीं? शादी के बाद तो उसकी सोच पर ही फुल स्टॉप लगा दिया जाता है। फिर वे ये फ्रस्ट्रेशन कहीं और निकालती हैं, अक्सर अपने बच्चों पर, फिर अपने पति पर। तो आपको उसके लिए तय हुए कामों से नफ़रत है, ना कि मैरिज से? हाँ, पर ये काम तो उसे मैरिज की वजह से करने पड़ते हैं, ना चाहते हुए भी। अगर आपको आज़ाद औरत देखनी है तो पश्चिम में आइए, यहाँ से बहुत आगे हैं वहाँ की औरतें। वहाँ फिर इस आज़ादी से पैदा हुई दूसरी समस्याएं हैं। किसी भी स्थिति से छूटने के लिए अपनी कोशिशें काम आती हैं। सबसे पहले तो अवेयरनेस। किसी दूसरे से कुछ मांगोगे तो वो देगा, पर अपनी शर्तों पर। वे क्यों जल्दी हथियार डाल देती हैं? वे क्यों वैसी ही बन जाना चाहती हैं जैसा पुरुष या समाज उनसे उम्मीद करता है? सिर्फ इसलिए कि वे अप्रिशिएट किए जाएं और उन्हें अपने लिए तमाम सुविधाएं मिल जाएं। वे क्या चाहती हैं, वे क्या जानती भी हैं? सिर्फ सुविधाएं या खुद अपना आप? खुद को देखने के लिए खुद की नज़र भी तो हो।
तुम कीमत चुकाने के लिए भी तो तैयार रहो, अपनी आज़ादी की कीमत। मिली हुई ज़िंदगी को जब तक और बेहतर और नया बनाने का हुनर तुम्हारे पास नहीं है, तब तक तो तुम मजबूर हो ही उसमें सड़ते रहने के लिए। और इसके साथ ही तुम्हें उस फ्रीडम की सीमाओं का भी पता होना चाहिए कि कहाँ तुम्हारी ख़त्म और दूसरे की शुरू होती है। यस, यू आर राइट. अच्छा दिखने और पेश होने की कोशिशें बहुत कुछ नष्ट करती चलती हैं हमारा। अपनी उधार की आज़ादी जीते वक्त मुझे अक्सर लगता है मैं अपनी माँ की खोई आज़ादी भी जी रही हूँ। इस फ्रीडम लफ्ज़ ने मुझे बेपरवाह भी बनाया है। इसी के चलते मैंने कई फैसले गलत किए। मैं हमेशा अपने पेरेंट्स से झूठ बोलती आई हूँ। मैं जानती हूँ वे सच नहीं सुन सकते, बट आप ठीक कहते हैं, मैं वैसी ही बन गई जैसे मेरे दोस्त मुझे देखना चाहते थे। मैं घर में एक तरह की ज़िंदगी जीती हूँ, बाहर दूसरी, और कभी कह नहीं पाई किसी से कि मुझे दोनों पसंद नहीं हैं। बट I don't know ऐसा क्या है तुम में कि मुझे झूठ बोलने की ज़रूरत ही नहीं रही। हा हा हा, you should give it a thought, you must. But अगर आपको दोनों पसंद नहीं है तो फिर तीसरी आपको खुद ढूंढनी होगी, या वो कौन सी होगी मैं नहीं जानती। बट आपको क्या लगता है, जिसे हम अच्छी तरह जानते हों पूरा, उसी से मैरिज करनी चाहिए? अब नहीं लगता। पूरा कैसे जाना जा सकता है किसी को अगर हम खुद को नहीं जान पा रहे हैं? और फिर ऐसे बहुत कम लोग होते हैं जो तुम्हारे वजूद, तुम्हारे पन को स्वीकारें। वे अक्सर तुम्हें बदल देना चाहते हैं और ये कोशिश बहुत घटिया है। पर बदल जाना क्या बुरा है? क्या ज़रा सा बदल नहीं जाना चाहिए? अगर प्रेम है तो सब कुछ अपने आप बदल जाता है, नहीं तो करते रहिए कोशिशें। आप फिर प्रेम की बात कर रहे हैं जबकि एक धोखा खा चुके हैं और ज़िंदगी बगैर प्रेम के बेहतर चलती है। सो what, वो धोखा नहीं था, एक भूल थी किसी को न पहचान सकने की, पर इससे सब कुछ ख़त्म नहीं हो जाता और मैं ज़िंदगी बगैर प्रेम के नहीं चलाना चाहता। प्रेम तो भीतर बार बार जन्म लेता है, बार बार हमें मारने के लिए। बट ये भी पता है चाहने से नहीं होगा, कुछ बातें हमेशा हमारे वश के बाहर रहती हैं, वे सिर्फ घटित होती हैं और आप उसके घटित होने का इंतज़ार कर रहे हैं, ये तो जोखिम है। सचमुच का जीना जोखिम ही है। लगता है आप ऐसा नहीं मानती। मुझे लगता है जिस्मानी भूख का दूसरा खूबसूरत नाम है जिसकी आड़ में सब जायज़ है। शादी भी यही है, एक लाइसेंस। प्रेम ज़्यादा वैलिड लाइसेंस है। ये लाइसेंस आपको एक बंदूक भी देता है। आप मनचाहा शिकार कीजिए, उसे मारिए, उसके साथ फ़ोटो खिंचवा दीवार पर टांगिए, फिर उसी को पका कर खाते रहिए। जब तक स्वाद है फिर आगे बढ़ जाइए। अगर ऐसा ही है तो आप अपने बॉयफ्रेंड को क्यों छोड़ती? ये वही तो कर रहा है, स्वाद ढूंढने की कोशिश। इसमें शिकार कौन था और शिकारी कौन? एक मौन पसर जाता है।
ये बहुत मुश्किल है अपनी सोच और चाहनाओं को ठीक ठीक देख पाना और उन्हें कोई शब्द दे पाना। बहुधा तो हम दूसरों से मिले शब्दों में अपना अर्थ भरने की कोशिश करते हैं और गलत समझते या समझे जाते हैं, और इन्हीं शब्दों के कारण हम अपनी सोच के वास्तविक कारणों और समस्याओं को नहीं समझ पाते। बस इतना समझ लो कि कुछ चीज़ों के बिना तुम नहीं रह सकते। सच एज दोस्ती, प्रेम, फैमिली, आशा, आस्था, ड्रीम, ग्रेटिट्यूड, अपने पंखों की सामर्थ्य पर यकीन, अपने होने पर और साहस जोखिम वरण करने का। आपने तो बहुत कुछ बोल दिया, कहाँ से लाए इतना सब? कहीं से नहीं, तुम्हारे भीतर है। Knock your door. Oh come on. हा हा हा, really, but leave it now. I want to knock my door. Can you make me understand how? I will try if I can, but everything can not be express in words. Some things are better left unsaid. शब्द मदद नहीं करते, किसी के भी हों, हमारी कोशिशें करती हैं। But I love this thing in you. चलो आगे बढ़ें। मुझे लेकर आप क्या फील कर रही हैं? Honestly speaking, I want to hug you. You are so pure, so honest. इतने कम समय में तुम इतने अच्छे लगने लगे हो कि मैं हैरान हो रही हूँ। जैसे बहुत शोर से भरी सड़क पर घंटों गुजरते रहने के बाद एकाएक तुम किसी घाटी में पहुँच जाओ और तुम्हें अपनी ही आवाज़ साफ सुनाई देने लगे, बहुत ही गहरी और सॉफ्ट, जैसे आधी रात को अपनी सांस सुनाई देती है। टेल मी वन थिंग, हमें क्या चाहिए? इसे क्या हमेशा कोई और बताता है? Not always. कभी कभी बहुत वक्त लग जाता है, पर ऐसा कभी नहीं होता कि जो हम जानने निकले हों वो ना जान पाएँ। बट इसका श्रेय आप मुझे मत दीजिए, ये आप मेरा दिल रखने को कह रही हैं। उसकी कोई ज़रूरत नहीं है आपको। Listen, I like you deeply, I don't know why. सोच कर आई थी कि तुम्हें ना कहूँगी तो मुझसे मेरी एयर होस्टेस की जॉब कोई नहीं छीन पाएगा, और सच यही है कि मैं ना कहने ही आई थी। But but you are very nice guy, like your mother. मैं तो और बातें करना चाहती हूँ, बट बेचारों रिसेप्शन पर बैठे हमारा इंतज़ार कर रहे होंगे, बेचैन हो रहे होंगे। क्या कहेंगे हम उनसे कि ये रिश्ता हमें पसंद है या नहीं? What do you want? I need to know. हम दोनों बहुत अलग हैं एक दूसरे से, कुछ भी कॉमन नहीं है हमारे बीच, बट अभी कुछ कह पाना जल्दबाजी होगी। फिर आप अपने एक्स बॉयफ्रेंड को एक मौका और भी तो देना चाहती हैं। अब नहीं, you know, उसमें और मुझ में बहुत कुछ कॉमन है, फिर भी हम हर वक्त लड़ते रहते हैं। मैं ना उसके साथ रह पाती हूँ ना उसके बिना। मैंने उससे इस तरह कभी बात नहीं की जैसे आपके साथ। इतनी फुर्सत उसे नहीं है, वो बहुत जल्दी में होता है, उसे हर वक्त सेक्स चाहिए। कभी कभी मुझे लगता है मेरे पास जो कुछ भी है उसमें से उसे सिर्फ मेरा जिस्म ही चाहिए।
आपके पास जो जो है उसमें से आप पहचान भी तो अपने जिस्म ही पाई हैं, तो कोई दूसरा कैसे जानेगा। कभी इससे तैर कर ऊपर आइए और सोचिए आप क्या हैं, अपने भीतर से, दिमाग से नहीं। Feelings never lie. I just realise मुझे जंगलों में घूमना अच्छा लग सकता है या नदी किनारे चुपचाप बैठे रहना, फिशिंग करना। Fishing means waiting. I may try to read books, उनमें वे खंडहर ढूंढने की जिनमें खोया हुआ अपना आप मिल जाता है। Is it possible to discover oneself? हर बीज फूटता है अगर उसे सही जगह लगाया जाए। बस अपनी मिट्टी का ख्याल रखना होता है। हमें अपना रास्ता पहचानने की ज़रूरत है। We need some time to decide. आपके भीतर एक तकलीफ़ है अपने जैसा ना हो सकने की, अपना रास्ता ना ढूंढ पाने की। Unless we recognise our self we can not recognise others. ये जो कुछ भी है सुंदर है, एक दूसरे को जानने की शुरुआत। हमने जो कहा उसमें वो भी शामिल है जो नहीं कहा जा सका, पर सुन लिया गया। ये ज़रूरी नहीं कि हर मुलाकात नतीजों वाली ही हो। मुझे आपसे मिलकर बहुत अच्छा लगा। जितना संसार मैं आपका देख पाया, डेफिनेटली उससे बड़ा संसार आपके भीतर है। बहुत कुछ वो भी जिसे ढूंढ पाने की कोशिश नहीं की गई। ज़्यादा तो नहीं पर एक झलक तो पा ही ली मैंने आपकी। We should take some time, okay? एक प्रॉमिस ले सकती हूँ आपसे? या श्योर। ये रिश्ता हो ना हो, हम आपस में बात करते रहेंगे, जहाँ भी तुम रहो या जहाँ भी मैं रहूँ। I don't want to lose you. And one thing more, वो मृत्यु जब घटित होगी मुझे बता ज़रूर देना। एग्री? हा हा हा, पर मैं अपनी मृत्यु की सूचना तुम्हें भेजूंगा कैसे? यही कहकर कि don't wait, I am no more. और क्या करोगी सुनकर? कुछ नहीं, एक दूसरी मृत्यु की तैयारी। अभी आप सुन रहे थे जया जादवानी जी की लिखी हुई कहानी-हमसफ़र। आशा है कहानी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अपने विचार कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। कल फिर मिलेंगे। आपका समय शुभ हो।